नमस्कार मित्रों, ध्यान क्या है, योग क्या है, संन्यास क्या है और किस तरह हमें योग के रास्ते पर आगे बढ़ना है, ध्यान योग के रास्ते पर आगे बढ़ना है और ध्यान के द्वारा अपने अंतस्थल का, अपनी आत्मा का विस्तार करते हुए ईश्वर को प्राप्त करना है, इस बात की चर्चा भगवान कृष्ण ने भगवद गीता के छठे अध्याय में की है। संन्यास से हम अर्थ लेते हैं कि जिस व्यक्ति ने गेरुआ वस्त्र धारण कर लिया है या सफ़ेद वस्त्र धारण कर लिया है, घर छोड़ के जंगल में चला गया है या किसी एकांत निर्जन स्थान पर चला गया है, वही सन्यासी है, वही योगी है। भगवान कृष्ण इसको प्रकाशित करते हुए कहते हैं कि ऐसी बात नहीं है। कह रहे हैं, अनाश्रितः कर्म फलम कार्यम कर्म करोति यः स सन्यासी च योगी च न निरग्निर् न चाक्रियः। वही व्यक्ति सन्यासी है और वही व्यक्ति योगी है जिसने कर्म फल की इच्छा का परित्याग कर दिया है। ऐसा व्यक्ति नहीं है जो कि आग नहीं तपाता है या अक्रिय हो गया, अर्थात जिसने अपने गृहस्थ जीवन के कर्तव्यों का परित्याग कर दिया है और जो जंगल चला गया है वह न तो सन्यासी है न योगी है। अगर उसके ऐच्छिक कर्म समाप्त नहीं हुए हैं, वह कुछ प्राप्त करने की इच्छा से काम कर रहा है, तो वह सन्यासी नहीं है, चाहे वो काम भगवान को प्राप्त करने की इच्छा से ही क्यों न कर रहा हो, क्योंकि जो भी काम इच्छा से किए जाते हैं वो काम सकाम कर्म है और सकाम कर्म फल देने वाले हैं, और जो भी फल मिलता है सकाम कर्मों का वह कुछ समय के लिए होता है, क्योंकि जैसा कर, कर्म हो, कर्म होता है वैसा ही फल होता है। जो कर्म आपने किया सकाम, उसका फल मिला सकाम, और जिस तरह कर्म नष्ट हो जाता है उसी तरह उसका सकाम कर्म का फल भी नष्ट होने वाला है। इसलिए सकाम कर्म के द्वारा कभी ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। ईश्वर प्राप्ति ही शून्यता में है, जब समस्त आशाओं का, आकांक्षाओं का, इच्छाओं का समाधान हो जाए, ये सारी आकांक्षाएं इच्छाएं तिरोहित हो जाएं और व्यक्ति को आत्म साक्षात्कार हो जाए, वह शून्यत्व भाव का बोध हो जाए, उस बोध को प्राप्त कराने का रास्ता जो है वही संन्यास का रास्ता है, वही संन्यास है। इसलिए वो व्यक्ति सन्यासी नहीं है जो घर छोड़कर चला गया है, जिसने गेरुए वस्त्र धारण कर लिए हैं। सन्यासी वो है जिसने अपनी वासनाओं का, इच्छाओं का, आकांक्षाओं का परित्याग कर दिया है, चाहे वो घर में रह रहा हो, ऑफिस में बैठा हो सकता है, खेल रहा हो सकता है, कारपोरेट हो सकता है, कोई भी हो सकता है।
जो वास्तव में सन्यासी हो। और कई व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने सामाजिक जीवन में, राजनीतिक जीवन में रहते हुए उस मानसिक स्थिति को प्राप्त किया है, उस आत्मिक स्थिति को प्राप्त किया है जिसे हम संन्यास कहते हैं। संन्यास शरीर की स्थिति नहीं है, संन्यास आत्मा की स्थिति है। शरीर कैसा भी हो सकता है, शरीर का भेष कोई भी हो सकता है, शरीर किसी भी जगह पर हो सकता है, उससे आत्मा की स्थिति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो गेरुआ वस्त्र पहनते हैं, लेकिन उनकी अंतरात्मा वासनाओं से भरी है, इच्छाओं से भरी हुई है। तो ऐसे व्यक्ति न तो सन्यासी हैं न योगी हैं, वो बड़े क्षुद्र वासना पुरुष हैं। लेकिन ऐसे व्यक्ति हैं जो आपको भोग करते हुए दिखेंगे, आपको दिखेगा कि बहुत उच्च पदों पर आसीन है, किसी राजनीतिक पद पर आसीन है, किसी बड़ी कंपनी का सीईओ आपको दिखेगा, आपको लगेगा कि यह व्यक्ति कैसे सन्यासी और योगी हो सकता है। लेकिन अगर उसने अपनी इच्छाओं पर विजय प्राप्त कर ली है तो वो योगी है, वही सन्यासी है। यही भगवान कृष्ण संन्यास के बारे में बात कहते हैं।